तो मैं आता हूं सीधा पॉइंट पर। WhatsApp में एक न्यू अपडेट आया है जिसका नाम है WhatsApp screen sharing. आप WhatsApp video call feature की मदद से अपने मोबाइल की स्क्रीन अपने दोस्त की मोबाइल पर शेयर कर सकते हैं, अपने दोस्त की मोबाइल स्क्रीन को अपने मोबाइल पर शेयर कर सकते हैं। यानी कि आप अपने दोस्त की मोबाइल स्क्रीन अपने फ़ोन में देख सकते हैं। आपका दोस्त अपने फ़ोन में जो भी एक्टिविटी करेगा वो आपके मोबाइल स्क्रीन पर दिखाई देगी। ये आप WhatsApp video call feature की मदद से कर सकते हैं। WhatsApp में ऑफिशियली एक न्यू अपडेट आया है, इसके कुछ फायदे भी है, कुछ नुकसान भी है। इस फीचर को कैसे यूज करते हैं ये सारी डिटेल्स आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। बस आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। सबसे पहले आपको जाना है प्ले स्टोर में, अपने WhatsApp को अपडेट करना है। ये अपडेट फिलहाल WhatsApp के बीटा यूजर के लिए आया है। WhatsApp बीटा यूजर में भी कुछ ही लकी बीटा यूजर को मिला है। ठीक है, अब आपको क्या करना है, जिस भी दोस्त के साथ आप अपनी मोबाइल स्क्रीन शेयर करना चाहते हैं उसकी चैट को आपको ओपन करना है और आपको video call कर देना है। ठीक है, video call यहाँ पर मैंने कर दिया। ठीक है, यहाँ पर video call हो चुकी है। ठीक है, यहाँ पर मैं कॉल को रिसीव कर लेता हूँ। कॉल को मैंने रिसीव कर लिया। ठीक है, अब मैं यहाँ पर माइक को बंद कर देता हूँ, नहीं तो डबल आवाज आएगी। ठीक है, अब यहाँ पर इस तरह से स्क्रीन दिखाई दे रही है, video call हमारी यहाँ पर चालू है। ठीक है, आप स्क्रीन पर टैप करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको एक न्यू फीचर देखने के लिए मिलेगा स्क्रीन शेयरिंग का। आप देख सकते हैं ये जो वाला जो आइकॉन दिखाई दे रहा है दोस्तों, ये स्क्रीन शेयरिंग का आइकॉन है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके दोस्त के WhatsApp में भी ये वाला आइकॉन दिखाई देगा, अगर वो बीटा यूजर है और उसको ये अपडेट मिला है तो ही दिखाई देगा। ठीक है, अब आप स्क्रीन शेयर कैसे करेंगे? अगर आपको स्क्रीन शेयर करना है तो आप यहां पर क्लिक करेंगे। ठीक है, जैसे कि यहां पर मैं क्लिक करता हूं, यहां पर स्टार्ट now का ऑप्शन आ रहा है। अगर मैं स्टार्ट now पर क्लिक कर दूंगा तो मेरे मोबाइल की स्क्रीन मेरे दोस्त को शेयर हो जाएगी। इसके बाद मैं अपने मोबाइल में जो भी एक्टिविटी करूंगा मेरे दोस्त को दिखाई देगी। ठीक है, अगर आप अपने दोस्त की स्क्रीन को अपने मोबाइल में देखना चाहते हैं तो फिर आपको अपने दोस्त को बोलना होगा कि ये वाले आइकॉन पर क्लिक कर। वो जैसे ही क्लिक करेगा, स्टार्ट now पर क्लिक करेगा तो आपके दोस्त की मोबाइल स्क्रीन आपके मोबाइल पर दिखाई देगी। इसके बाद आपका दोस्त मोबाइल में जो भी एक्टिविटी करेगा वो आपको दिखाई देगी। ठीक है, अब इस फीचर के फायदे क्या हैं दोस्तों? इसके फायदे भी हैं। अगर आपको अपने दोस्त को कुछ दिखाना है, ठीक है, कुछ प्रॉब्लम आपके मोबाइल में आ रही है और आप उसे सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं, तो आप अपनी स्क्रीन को अपने दोस्त को दिखा सकते हैं कि भाई देखिए ये प्रॉब्लम आ रही है, इसका सोल्यूशन तेरे पास है तो बता दे। ठीक है, या फिर आपके पास कोई फोटो है या कोई डॉक्यूमेंट है जो आप अपने दोस्त को सेंड नहीं करना चाहते, सिर्फ दिखाना चाहते हैं, तो इस फीचर की मदद से दिखा भी सकते हैं। ठीक है, लेकिन आपको एक बात का ध्यान रखना है, यहाँ पर दोस्तों आपके साथ फ्रॉड भी हो सकता है। यहाँ पर अगर आप स्क्रीन किसी भी बंदे के साथ शेयर कर रहे हैं, अगर वो आपका यूजर नेम, आईडी, पासवर्ड देख लेता है, बैंक डिटेल्स देख लेता है, ओटीपी देख लेता है तो दोस्तों फिर आपका बैंक अकाउंट भी खाली हो जाएगा, आपके साथ फ्रॉड भी हो सकता है। तो आपको एक बात का ध्यान रखना है, किसी भी अनजान व्यक्ति के साथ अपनी स्क्रीन शेयर नहीं करना है। लेकिन आपको जरूरत पड़ जाती है स्क्रीन शेयर करने की तो आपको आईडी, पासवर्ड, बैंक डिटेल्स, ओटीपी वगैरह दिखाना नहीं है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर सीख लेते हैं स्क्रीन शेयरिंग कैसे करते हैं। तो ये मेरा मोबाइल है, ये मेरे दोस्त का मोबाइल है, ठीक है। अब मैं अपनी स्क्रीन अपने दोस्त के मोबाइल में शेयर करता हूँ। तो यहाँ पर मैंने शेयर बटन पर क्लिक किया, स्टार्ट नाउ, ठीक है। स्टार्ट नाउ पर मैंने क्लिक किया तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरी वाली स्क्रीन मेरे दोस्त को यहाँ पर दिखाई दे रही है। video call भी चलती रहेगी और स्क्रीन भी दिखाई देगी। अब मैं यहाँ से बैक आता हूँ, मैं बैक आया, आप देख सकते हैं मेरे मोबाइल की स्क्रीन मेरे दोस्त के मोबाइल में दिखाई दे रही है। अब मैं जो भी एक्टिविटी अपने फोन में करूंगा तो मेरे दोस्त को भी दिखाई देगी। जैसे कि आप देख सकते हैं video call यहाँ पर चल रही है, ऑडियो भी एक दूसरे को सुनाई देगी और स्क्रीन भी यहाँ पर दिखाई देगी कि स्क्रीन में मैं क्या कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं अगर मैं चैट कर रहा हूँ मेरे दोस्त को दिखाई दे रहा है। मैं बैक आ गया, ठीक है। यहाँ पर मैं ओपन करता हूँ इंस्टाग्राम को तो आप देखेंगे मेरी स्क्रीन मेरे दोस्त को दिखाई दे रही है। जो भी एक्टिविटी मैं करूंगा वही चीजें दिखाई देगी, लेकिन मेरा दोस्त यहां से कुछ नहीं कर पाएगा, यानी मेरी स्क्रीन को वो ऑन ऑफ कर या कोई एप्लीकेशन ओपन नहीं कर पाएगा। जो मैं करूंगा वही मेरे दोस्त को दिखाई देगा। तो जब तक आप सामने वाले को अपनी बैंक डिटेल्स, ओटीपी और पासवर्ड वगैरह नहीं दिखाते तो वो कुछ देख नहीं पाएगा। आपकी गलती से ही आपके साथ फ्रॉड हो सकता है इस फीचर की मदद से, ठीक है। अगर आपके मोबाइल में कोई प्रॉब्लम आ गई है, आपको कोई सेटिंग समझ में नहीं आ रही है, तो आप सेटिंग को ओपन करके अपने दोस्त को दिखा सकते हैं या अपने दोस्त की मोबाइल की स्क्रीन अपने मोबाइल में देख सकते हैं इस तरह से, ठीक है। अगर आपको स्क्रीन को स्टॉप करना है तो आपको वापस से आ जाना है video call वाले फीचर में, ठीक है। यहाँ पर आपको स्टॉप शेयरिंग का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है तो स्क्रीन शेयरिंग जो है वो ऑफ हो जाएगी, video call आपकी चालू रहेगी, video call को भी यहाँ से आप कट कर सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप WhatsApp शेयरिंग फीचर की मदद से, स्क्रीन शेयरिंग फीचर की मदद से अपने मोबाइल की स्क्रीन अपने दोस्त को शेयर कर सकते हैं, अपने दोस्त की मोबाइल स्क्रीन अपने मोबाइल में शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिली है तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कीजिए।